वापस से आया ये करने धमाके है मौका ये बड़ा अब टीम्स बना ले करोड़ों रुपए एक ही दिन में कमा ले दम किसके है खेल में सबको दिखा दे। बल्ले बाजी असली cricket की है वापसी। बल्ले बाजी अकेले ना खेल ले ले दोस्तों को साथ भी।
आठ टीमों में से दो आ गए, हम दोनों आ गए हैं। क्या लेकर आए हैं आपके सामने? बल्लेबाजी मैच रिपोर्ट। मैच बड़ा ज़बरदस्त हुआ मनोज, सत्रह रन, शायद विलियमसन थोड़ी देर और खेल जाते, समाद ने जिससे बैटिंग की, हो सकता है कि मैच इधर से उधर चला जाता।
जबरदस्त। हाँ। हम्म। फील्डिंग खलेगी Hyderabad को। देखिए वही होता है, वो तीन चार चौके जो एक पैरों के नीचे से निकला, एक ओवरथ्रो हुआ और एक कैच छूटा, तो वो पूरी तस्वीर जो है आज शायद अलग होती।
अल्टीमेटली
बट लगभग सर वही हुआ जो हम शुरुआत से बात कर रहे थे, दो टीम हमारी भी काफी आपस में गर्मा गर्म बहस होती रही। अगेन Delhi Mumbai एक बार फिर से आमने सामने। तो आज हम हाँ तो आज जो BalleBaazi मैच रिपोर्ट में उसे मैच जो गया उसकी तो बात हो गई होगी, साथ में ये हुआ कि अब आगे क्या।
चौथी बार इस सीजन में।
आज जिस तरीके से Delhi ने परफॉर्म किया है, क्या वो ये इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस देगा कि जिस Mumbai से वो पिछले मैच में बुरी तरह से पिटे, वहां पर दोबारा एक चैंपियनशिप के लिए चैलेंज कर दे और निकाल लें Trophy वहां से?
They'll be more confident because पिछले मैच में वो आए थे लगातार हार कर आए और इस मैच में जीत के कम से कम यह है कि जी हम फाइनल में पहुंच गए हैं, अगर हारेंगे तो चार बार जीतने वाली टीम से हारेंगे।
हाँ। हम्म।
दूसरी बात, उन्होंने चेंजेस किया, जैसे Marcus Stoinis से ओपन कराया उन्होंने, पृथ्वी शॉ से आ, को ड्रॉप कर दिया, बैटिंग ऑर्डर इधर से उधर किया उन्होंने।
हाँ।
अभी रिस्क होता है, लोग कहते हैं यार बड़ा मैच है उसमें रिस्क मत लो। लोगों ने कहा यार विराट कोहली ने उस दिन ओपन क्यों किया, अगर विराट उस दिन चल जाते तो।
तो शायद
रिस्क लेना बुरी बात नहीं है if you are sure of your game plan. I think Delhi आज श्योर था अपनी गेम प्लान के, और मुझे लगा शायद Hyderabad ना थोड़ा रैटल हुआ, वो उनकी फील्डिंग में भी दिखा, वो उनकी बॉलिंग में दिखा, और जिस तरह वार्नर चेज करने आए, अब देखिए वार्नर ने रन नहीं बनाए, पावर प्ले में आपके तीन आउट हो गए, बावजूद इसके आप सिर्फ सत्रह रन से मैच हारे हैं।
हाँ। वो भी तब जब आखिरी ओवर में लगभग कुछ भी नहीं आया है, आखिरी ओवर में तो कुछ हुआ ही नहीं जब रबाडा ने वो तीन आउट कर दिए।
लेकिन अब Mumbai और Delhi, तो आप किसके साथ जाएंगे?
मैं तो सर अभी भी देखिए अगेन हमारे सुशांत एंड मेहता थोड़े नाराज शायद हो जाएंगे, बट अभी भी शायद वो भी मान रहे थे बात, बट यही है कि अभी भी Mumbai एक, आप Mumbai को एज दोगे डेफिनेटली।
Mumbai अगर हारेगा तो वो खुद से भी हारेगा, अगर Mumbai ने भी गलती की तो Delhi उनको उस मौके को भुना सकती है, बट उसके लिए Delhi को Mumbai अगर मौका दे तो।
हाँ। हम्म। वही, क्योंकि Hyderabad हाँ।
रोहित शर्मा फॉर एग्जांपल, मेरा यह मानना है कि रोहित शर्मा के रन नहीं है मनोज इस पूरी आईपीएल में, और अगर फाइनल में भी उनके रन नहीं हुए तो इतना आसान नहीं होगा कि हर मैच आप उनके बिना जीत जाएंगे।
हम्म। परेशानी हो सकती है। हम्म। और Mumbai का ये रहना कि जैसे आप बोल रहे हैं कि क्या कौन सी टीम, तो Mumbai ऐसे चलती गई, मतलब एक मेंटेन करके चलती गई।
एग्जैक्टली।
Delhi ने स्टार्ट अच्छा किया था, फिर वो डिप करे जिस तरह से खत्म हो रहा था, फिर सडनली उठ के फाइनल में आ गए। तो वो चीजें होगी, कंसिस्टेंट cricket जिस टीम ने खेली आप उस पर ज्यादा कॉन्फिडेंट लगते हो कि वो अच्छा खेले। बट Mumbai के लिए एक चिंता का सबब वो है कि अभी तक पता नहीं ट्रेंट बोल्ट का क्या स्टेटस है, वो एक बहुत बड़ा डिसाइसिव फैक्टर होंगे, क्योंकि Delhi के अगेंस्ट जो मैचेस जीते उनमें ट्रेंट बोल्ट ने हमेशा अच्छा स्टार्ट दिया है बॉल से और वो क्रूशल रहे हैं नए बॉल से।
और Delhi भूलेगा थोड़ी, कि पांच दिन पहले क्या हुआ था, शून्य पर तीन, और बुमराह और ट्रेंट बोल्ट ये दोनों जबरदस्त हॉट फॉर्म में थे।
जीरो पर तीन, शून्य पर तीन।
तो अब उससे ये तो जरूर आप आमने सामने रखेंगे तो पता चलता है कि मुंबई भारी है।
हाँ।
वो भारी इसलिए भी आईपीएल के लिहाज से भी, क्योंकि वो जीतते हैं, उनको जीतने का तरीका आता है।
हम्म।
दिल्ली पहली बार फाइनल पहुंचा है, वो चार बार जीत चुके हैं दिल्ली का।
और वो चार बार जीत चुके हैं।
लेकिन आज देखिए अभी भी उन्होंने पृथ्वी शॉ को ड्रॉप किया है।
हम्म।
Shreyas Iyer अभी भी थोड़े से आ, मतलब उस उस लय में नहीं दिखे, और उन्होंने शोल्डर भी पकड़ा था बाद में, ये भी नहीं पता उनका स्टेटस क्या है, एक ही दिन का गैप है।
अनश्योर तो हो गए, हाँ। हाँ। बट वही है, रोहित को भी पता होगा कि सामने जो शिखर हैं वो बड़े मैचों में शिखर पर चढ़ जाते हैं।
Shikhar Dhawan और Marcus Stoinis ने ओपन किया, जरूरी नहीं है कि हर मैच में उनका ओपन, अब यहां पे भी उन्होंने कैच दे दिया था, वो होल्डर ने कैच पकड़ा नहीं, अब मौका तो उन्होंने दिया।
हाँ। हम्म।
प्लस इनको यह भी देखना होगा कि ऋषभ पंत का भी अभी पता नहीं, अजिंक्य रहाणे की अगर बैटिंग आती है उनका भी पता नहीं।
हम्म।
तो दिल्ली में अभी भी वो गेपिंग होल्स जिसे कहते हैं ना, वो कमजोरियां हैं। शिखर ने एक एक्स्ट्रॉर्डनरी पारी खेल दी, Marcus Stoinis ने एक्स्ट्रॉर्डनरी पारी खेल दी और हाटमायर ने नीचे जाके वो पारी खेल दी, आपको इतने रन मिल गए।
हाँ।
और दिल्ली के पास गेंदबाज हैं, हालांकि ठीक है उन्होंने भी Hyderabad को रन इतने करने दिए, लेकिन गेंदबाजी अगर आप आमने सामने रखें, दोनों टीमों के पास जबरदस्त फास्ट बॉलर्स। और मेरा यह मानना है मनोज की अगर दिल्ली को मुंबई को हराना है, क्योंकि ये फाइनल है, तो पावर प्ले में जैसे उन्होंने आज आउट किए, अगर आप पावर प्ले में दो या तीन आउट कर दे फिर मुंबई हार सकता है, लेकिन अगर पावर प्ले में मुंबई का एक या दो आउट है फिर उनको रोकना बड़ा मुश्किल।
हम्म। हम्म। बट वही आपसे एक सवाल मेरा भी यही है, जैसे आपने पूछा, मैं वही सोच रहा था कि सपोज जैसे मुंबई भी पावर प्ले मान लीजिए बयालीस पर तीन और सेम दिल्ली बयालीस पर तीन हो जाए, तो वहां से आप दाव, हाँ वही चीज मैं कह रहा था,
तो दिल्ली के लिए ज्यादा दिक्कत है, दिल्ली के लिए ज्यादा दिक्कत है, दिल्ली के लिए हंड्रेड परसेंट ज्यादा दिक्कत है, because the moment आप स्टोइनिस ओपन कराते हो
क्योंकि शायद बयालीस पर तीन से एक सौ बीस तीस हो सकता है दिल्ली, बट हाँ मैं कह रहा हूं, बट मुंबई बयालीस पर तीन से भी दो सौ वाली टीम है।
डेढ़ सौ हो जाएगा, वो है। नहीं जी नहीं, दो आ, शायद बेस्ट टीम्स आई हैं, दोनों बेस्ट टीम्स आई हैं, और फाइनल से पहले आप फाइनल के लिए अभी से अपनी बल्लेबाजी पर टीमें बनाना शुरू कर दें।
हाँ बेस्ट टीम्स तो ये कहेंगे, और वहां पर भी मुकाबला कड़ा होगा क्योंकि मैच विनर्स भरे हुए हैं दोनों तरफ।
ओ बहुत सारे, बहुत सारे, और एक नहीं कई सारी टीमें बनाइए, बेस्ट यही होता है, कई सारी टीमें बनाइए।
हम्म।
सबसे पहले बल्लेबाजी को इसी चैट की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टक करके आप उसको ज्वाइन कीजिए, फिर डाउनलोड कीजिए और रजिस्टर करते हैं। अगर आप पहली बार S T one zero zero code डालेंगे तो आपको जो पहला डिपॉजिट डालेंगे वो हंड्रेड परसेंट कैशबैक आता है। लाखों करोड़ों इनाम है, आपको पता है कि आईफोन ट्वेल्व भी है, आ, कई सारे कॉन्टेस्ट भी हैं, और आपको ये भी देखना होगा जो आपने प्ले ऑफ फैंटेसी खेली थी उसका नतीजा भी आपको आ, मिलेगा।
उसका क्या चल रहा है?
लेकिन एक और काम आपको करना है, आपको sports tak को जरूर सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन की घंटी बजानी है, क्योंकि दिन भर आज आप हमारे साथ रहेंगे। हम ट्रेंट बोल्ट की फिटनेस हुई, Shreyas Iyer की फिटनेस हुई, नॉन स्टॉप कवरेज है।
दो दिन तो नॉन स्टॉप कवरेज है आपको आईपीएल पर छोटी से बड़ी अपडेट कुछ भी होगा, यानी कि छींक भी किसी ने मार दी ड्रेसिंग रूम में, वो भी आपको पता चलेगा क्या हो रहा है।
और ना सिर्फ sports tak पे बल्कि Manoj Dimri इनका इंस्टाग्राम है, मनोज अंडरस्कोर डिमरी इनका ट्विटर है, और मेरा ट्विटर है Vikrant Gupta 73, इंस्टाग्राम है विक्रांत डॉट गुप्ता 73।
हाँ।
तो वहां पर भी फॉलो कीजिए, जो तफसील आती रहेगी हम वहां पर आपको देते रहेंगे। बस ये है कि आईपीएल हमने और आपने मिलकर एंजॉय किया है, सफर बड़ा लंबा रहा है, लेकिन उम्मीद यह है कि जो आगाज जिस तरह से हुआ अंजाम भी वैसा होगा। तो sports tak के साथ जरूर बने रहिए।